गाइस, अगर आपका अकाउंट Punjab National Bank मतलब पीएनबी में है और आपकी इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट है, लेकिन आप अपने इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड भूल चुके हो, मतलब Login Password या Transaction Password, तो यह वीडियो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, क्योंकि आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे अपना Login Password या Transaction Password न्यू सेट कर सकते हो काफ़ी आसान स्टेप्स को फॉलो करके। तो गाइस, ज़्यादा समय ना लेते हुए अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो मेरे चैनल को Subscribe कर दो, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दो। तो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस, PNB net banking की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके आपके सामने सेम यही वेबसाइट ओपन होगी। यहां पे आने के बाद आपको ऊपर लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहां पे ताला बना हुआ है। सिंपली इसके ऊपर आप क्लिक कर दें। क्लिक करते ही आपके सामने ऑप्शंस आएंगे, जिसमें से आपको रिटेल इंटरनेट इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, क्योंकि इसी के अंदर ही आ, सेविंग और करंट अकाउंट लॉगिन किए जाते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आपको सामने की तरफ जूम करना है दो उंगलियों की मदद से, ताकि जो इन्फॉर्मेशन है वो देख सकें। तो यहाँ पे थोड़ा और जूम करते हैं, ये देखिए ये इन्फॉर्मेशन आ गई। यहाँ पर आपको अपने इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी सबसे पहले एंटर करना है। अगर आप अपने अकाउंट की यूज़र आईडी भूल चुके हैं तो उस टॉपिक के ऊपर ही मैंने वीडियो बनाई हुई है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस पर जाके काफ़ी आसानी से सीख सकते हैं, अपनी यूज़र आईडी जान सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आप यूज़र आईडी डालने के बाद कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर दें। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। यहाँ पर क्या है, आपको अपना पासवर्ड एंटर करना है तभी आप लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन हम पासवर्ड तो भूल चुके हैं, चाहे वो Transaction Password हो या Login Password हो। ठीक है, हम भूल गए हैं। यहाँ पर आपको फॉरगेट पासवर्ड का बटन देखने को मिल रहा है, इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर दें। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। इसके अंदर थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। जूम करने के बाद यहाँ पर आपको एक इन्फॉर्मेशन देनी है, वह है यूज़र आईडी की। आपके इंटरनेट बैंकिंग की यूज़र आईडी आपको यहाँ पे एंटर करनी ज़रूरी है, जिसका आप पासवर्ड भूल गए हैं, चाहे वो Login Password हो चाहे वो Transaction Password हो। ठीक है, दोनों ही इससे आप सेट कर सकते हैं इस तरीके से। ओके, यहाँ पे मैंने अपना यूज़र आईडी डाल दिया है। उसके बाद सबमिट बटन के ऊपर क्लिक कर दें। क्लिक करते ही आपके सामने अब एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पे थोड़ा सा जूम कर लेते हैं दोनों फिंगरों की मदद से। अब यहाँ पे आपको वन टाइम पासवर्ड डालना है, मतलब ओटीपी। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी आया होगा, वह ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। जो सा भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उसी पे ओटीपी आता है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो मेरा ओटीपी आ चुका है, वह ओटीपी मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। एंटर करने के बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर दिया। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पर थोड़ा जूम कर लेते हैं कि कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन हमसे मांगी जा रही है। यहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन मांगी जा रही है, वह है आपके डेबिट कार्ड का नंबर, दूसरा है आपके बैंक अकाउंट जो भी लिंक है वो बैंक अकाउंट का नंबर और एटीएम का पिन। यहाँ पर आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं कि आपका कोई फ्रॉड हो सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि यह पीएनबी की ऑफिशियल वेबसाइट है इंटरनेट बैंकिंग की, जिसमें लॉगिन किया जाता है और सारी इन्फॉर्मेशन सिक्योर रहती है। तो यहाँ पर आप अपनी इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन भरने के बाद आपको कंटिन्यू के ऊपर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर अब मेन इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, थोड़ा यहाँ पे जूम कर लेते हैं। अब मेन इन्फॉर्मेशन कौन सी, आपकी इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड क्रिएट करना। आ, अब आप बिल्कुल नए तरीके से अपना पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं, पुराने को बिल्कुल पूरी तरीके से भूल जाएं। दो अलग अलग तरह के पासवर्ड होते हैं, पहला होता है Login Password, दूसरा होता है Transaction Password। यहाँ से आप दोनों ही सेट कर सकते हैं। अगर आपको केवल Login Password क्रिएट करना है तो आप उस बॉक्स के ऊपर टिक कर सकते हैं, मतलब दोनों अलग-अलग बॉक्स हैं, जो सा ही पासवर्ड आपको सेट करना है तो उस बॉक्स के ऊपर आपको टच कर देना है। मतलब लॉगिन करना है तो लॉगिन के ऊपर टच कर दें, नहीं तो अगर ट्रांजैक्शन करना है तो Transaction Password के ऊपर भी बॉक्स के ऊपर टच कर दें। अगर आप Login Password और Transaction Password दोनों को ही नया सेट करना चाहते हैं तो आप दोनों को भी यहाँ पे एक साथ सेट कर सकते हैं। तो मैं दोनों को ही एक साथ सेट करूंगा। इसके अंदर आपको पासवर्ड एक बार एंटर करना है, उसके बाद फिर कंफर्म पासवर्ड, फिर उसका Transaction Password एक बार एंटर करना है, उसके बाद फिर कंफर्म पासवर्ड। इन दोनों में ही पासवर्ड अलग-अलग तरीके से डलेंगे, सेम पासवर्ड कभी नहीं डलता। ओके गाइस, ये चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। पासवर्ड कैसा होना चाहिए, नंबर, उसके बाद कोई सा भी सिंबल, उसके बाद अल्फ़ाबेट, इससे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनता है। दोनों में मैंने अलग-अलग पासवर्ड डाल दिया है। पासवर्ड सही से डालने के बाद कंटिन्यू बटन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा, जिसके अंदर आपको कहा जाएगा कि आपका सक्सेसफुली पासवर्ड सेट हो गया है। अब आप इंटरनेट बैंकिंग के अंदर लॉगिन भी कर सकते हो और अगर आपने Transaction Password सेट किया है नया तो आप ट्रांजैक्शन भी कर सकते हो। गाइज, अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को करें लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा Share करें और मेरा Channel अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो मेरा Channel Subscribe कर लें। Thank you.